ये गोरी चिट्टी उंगली बड़ी सूनी सूनी लगदी सच बोल जरा बेदर दी क्या तेनू एह जच दी जी चाहे तू इसमे सैया चार चान्द लगादे रिंग दिलादे मैन्नू स्टायमंड रिंग दिलादे जी चुप दिलादे मैं दिलादे में अग्ता लादे करिं कर दो झाल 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 पहुचाने की कोशिश करते थे होता है कि यह इतना जिम्मेदारी है इससे ज्यादा नो हो वरना कुछ नी होगा और काफी तो अपनी जेब से निकालते हैं और बहुत ही अच्छा इवेंट करते हैं और मुझे तो यहाँ पर आके यह हाँ जी, क्योंकि हम लोगों ने अभी अभी एक गाना रिलीस किया है, क्योंकि हमारे साथ, I mean, इतने experienced and इतने serious director हमारे साथ है, choreographer हमारे साथ है, तो मुझे इतना इतनी खुशी है कि मैं पहली बार इनके साथ काम करने का मुझे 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 मिला है, और इस गाने का नाम है Diamond Ring, जो कि क्रेसी सिंग ने perform किया है, act किया है, और सर्न ने direct किया है, और choreography भी किया है, तो मैं गाके तो, of course, और जब मैंने गाया, तो वो जैसे ओनकार जी है, तो वो मेरे बहुत पुराने फ्रेंड भी है, प्लस बहुत अच्छे तो उन्होंने जब मुझे गवाया, तो मुझे एक था, इसके अंदर एक, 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 एक्स्ट्रा, एक्स्ट्र, एलिमेंट जिसको कहते हैं, वो है, कि आप चार बारी एक हुक लाइंग को रिपीट करते हो, तो वो आपकी दिमाग में एक ट्रिगर हो जाता है, या वो सब्सक्राइब में तो रात को सौन तो भी वही गाना बचता है, और कुछ सोचू तो वह गाना आता है, मतलब में जिस दूसरे इतने गाने किये, वो सब भूल गया, यही अंदर आते जा, मतलब इसमें मैजिक है, और बहुत ही अच्छा किया, इन्होंने गाया बहुत कोशिश की है, इसको पिचराइज करने की, और बहुत ही अच्छा क्रेशी सिंग ने बहुत महनत की, अनफॉटनेटली आज नहीं आपाई है, वो शुटिंग में बजी है, और कोशिश तो किया, उसने लास मोमेंट पर बोला, नहीं पाँच पाऊंगी, तो यही अच्छा अच्छा एक्सपरियंस रहा, वोफूली हम आगे भी करेंगे साथ मेंगे, मजा आती है, और करते रहेंगे, अच्छा नू कमर का, जैसे कि मेरी गुरू है, सरोज जी, सरोज खान, उनके साथ मैंने जो किया, मुझे यही डिपार्टमेंट दिया था कि नू कमर को ट्रें कर वो, उस में, अच्छा ठाज अछिन लास्ट कर सकते हो, तो अई थह अगर को इसे बिढ़र्खा surgeon, जैसे है तुछा उ tätä आस नू कमर जो हुते हैं, नू कमर जो होते हैं, वो रॉर को आप किसे भी मेल्ट कर सकते ह мама उस अच्छा इस्तमाल कर सकता है तो इस तरीके से क्रेशी भी बहुत महनत की उसने अज़ न्यू कमर उसका बॉडी लेंग्विज किया है कुछ पता नहीं था तो बैरिक फ्लोर पे जाने से पहले हमने रियर्सल किया और जब उसने गाया भी इतने अच्छे से तो यह लग रहा ह जो वाइस होता है वो फिक्स हो जाता है ऐसे डेबु में जैसे अमिर खान का आवाज जो था वो ऐसा ही लग रहा है कि उदित नाराइन जी गा रहे हैं सभार सो बहुत ही अच्छा लगा और मज़ा आती है न्यू कमर्स को ट्रेन करने के लिए इन फैट उन्होंने बहुत आते एक आटिस्ट गाता है और किसी भी ही रोजहर रोइन के लिए या किसी भी नू कमर्स के लिए कि अभी आधि से जाधा क्या हो गया कि हम सिंगर्स को पता ही नहीं दा और किसके लगा रहे है तो घंव ए या तो ट्यून and डिरिक्स को सोच के हम लोग देख सकते हैं कि हा मुझे लगी जब ऐसा लगा कि अभी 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 इतियम मैच एंड फिट हो रही है इनके आवाज पे और इनके आटिंग पे तो मुझे सेल्फ साटिस्वाक्शन यह हुआ कि नहीं I think I think अभी हम लोगोंने राइट एक पूरा के कहते हैं टीम ली है अभी होता ऐसे है कि पहले जो फिल्म में बंती थी उसमें सिंगर को बताया जाता था कि यह हिरो है यह हिरोई है और गाने का यह सिचुएशन है आज तो कुछ ने एक गाना धिमाग में आ है तो हम कर लेते हैं और गाना जो है वो क्या है वो सिंगर को खूथ इंप्रोवाइस करना पड़ यह मैं जहां तक मेरा सोचना है और मैंने जिस आप से गाना किया यह ब्लाइंडली इनोंने गाया है तो कितना इंप्रोवाइस किया होगा क्या स्टाइल उनोंने कहां उनोंको यह देना है मोड देना है बहुत ही अच्छा किया डिफिकल्ट है आज के दौर में सिंगर को गाना गाना बिना किसी सिचुएशन के बताएं और हमारे लिए उत इस जिए शोंग आगा है यह दौर आगा है अच्छा यह गार है मुझे ना बुलना कि दौर आगा है इंका डांस कुछ आज मुमेंट देख पाते है यह कुछ कर सकते हैं यह गोरी चिट्टी उंगली बड़ी सूनी सूनी लगदी सच बोल जरा बेदर दी क्या तेनू एह जच दी जी चाहे तू इसमें सैया चार चान्द लगादे रिंगदिलादे मैन्नू स्टायमंड रिंगदिलादे झाल झाल झाल